पाकालिया आज तो हजार होई जाए दोलू बोलो चलो आजाओ उस्टाद पक्सा साच लिजिये उस्टाद दोलू बोलो तुमारा भी जवाब नहीं चलो जल्दी करो नहीं राजा इंद्रबर्मा ने तुमहें तुरंट चलना चाहें क्या सोच रहे हैं माहराज हम सोच रहे हैं कि इस बार सेना दिवस पर क्यों एक प्रतियोगिता का आयोजन किया जाए कैसी प्रतियोगिता महाराज एक ऐसी प्रतियोगिता जिसमें जीतने वाले सैनिक को हम शूर वीर सैनिक का खिताब देंगे और महाराज कितना अच्छा होगा ना अगर आसपास की सभी नगरों की सैनिक इस प्रत्योगिता में हिस्सा ले ये तो बहुत ही अच्छा सुचाव है चुटकी, इससे सभी सैनिकों में मेल जोल और मित्रता बढ़ेगी महाराजी जाओ, महाराजी जाओ वो रही धोलकपूर की टीम जाओ राजू मुझे यकीन है तुम ही जीतोगे अच्छा दोस्तों मैं अपनी जगा पर जाता हूं ठीक समय पर आये राजू इस प्रत्योगीता में हिस्सा लेकर तुमने बहुत हिम्मत का काम किया है समय आने पर ये बच्चा ही तुम सब पर भारी पड़ेगा आज की प्रत्योगीता के नियम बहुत ही सरल है सभी सैनिकों को जंगल के रास्ते से पढ़ाव पार करके वापिस अंतिम रेखा तक पहुचना होगा जो जीतेगा उसे महराज सम्मानित करेंगे सब लोग सावधान हो जाओ आगे खत्रा है सबस्टा करेंगे सम्मानित करेंगे अंहसर भी प्रत्रा है उसक्राव तुमने तो कमाल कर दिया शुक्रिया सेना पती जब तक बाकी खिलाडी यहां पहुंशते हैं मैं नदी से पानी भर लाता हूँ ठीक है राजू यह नक्षे रेस के अगले चरण के लिए है कोई भी अगला चरण नहीं खेलेगा अब हमारे रास्ते में कोई नहीं आएगा हमें बसकत से पहले पहुँचकर सीधे इंद्र वर्मा पर हमला करना है तुमारा खेल खटांग हार मांदो यह सब क्या हो रहा है राजू महराज बजदपूर के सैनेक आप पर हमला करना चाहते थे राजू तुम ढोलकपूर के ही नहीं बलकि इस प्रत्योगिता के सबसे शूर वीर सैनेकों यह लो जन गन मना अधिनायक जया है भारत भाग्य विदाता पंजाब सिंद गूजराठ मराटा राविड उत्कल वंगा विंद्याई माचल यमुना गंगा उचल जल दितरंगा तव शूप नामे जाके तव शूप आशिश मागे गाहे तव जय गाता जन गन मंगन दायक जया है भारत भाग्य विदाता जया है, जया है, जया है, जया है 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 अरे चलो उस्ताद आपकी वज़े से हमें भी रोज देर हो जाती है और आपके साथ साथ मास्टर जी हमें भी मुर्गा बना देते हैं छोड़ो अब चाहे कुछ भी हो जाए मैं स्कूल नहीं जाऊंगा स्कूल चलो कालिया अगर तुम कोई गलती नहीं करोगे तो मास्टर जी तुम्हें सजा क्यों देंगे यही तो परिशानी है चुटकी आज भी मैंने होमवर्क नहीं किया कोई बात नहीं मास्टर जी को सच बता देना फिर मास्टर जी तुम्हें सजा नहीं देंगे ठीक है अगर तुम कहते हो तो चलता हूं पर मुझे तो अभी भी अब चलो भी उस्ताद वर्नो फिर से देर हो जाएगी अगरे अगरे मास्टर जी अभी तक नहीं आए पर उन्हें तो कभी देर नहीं होती अगर आज मास्टर जी नहीं आए तो हम सब खेलने जा सकते हैं या तो तुम हमेशा खेलने के बारे में सोचते हो या खाने के इसलिए तुम्हारी बुद्धी का तो जवाब ही नहीं सब बच्चे अपनी अपनी किताब निकालो और तुम दोनों बाहर जाकर लडाई करो जब मैं क्लास में कुछ बता रहा हूँ तो कोई भी बात नहीं करेगा क्लास में कोई लडाई नहीं करेगा जो भी होमवक नहीं करेगा उसे सजा मिले कि मेरे सामने कोई बहाना नहीं चलेगा कोई सवाल चलो सब के सब अपना होमवक निकालो अब तो मुझे मुर्गा नहीं बनना पड़ेगा पर अगर मास्टर जी भीम के साथ मुझे ढूनने आए तो कान पकड़ के मुझे वापस स्कूल ले जाएंगे एक काम करता हूँ जंगल में जाकर छुप जाता हूँ अरे कालिया आज तुम स्कूल नहीं गए है हाँ वो हाँ वो सलमे आज स्कूल की छुटी है छुटी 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 जल्दी बताओ कितने किलो कम हो गया हूँ है हलका नहीं कालिया पिछली बार से बज़र एक किलो बढ़ गया है नहीं नहीं तुम्हारा तोल ही ठीक नहीं है तोल तो ठीक है कालिया ठीक नहीं है तो हस्मुक वैद की दवा मुझे तो लगता है तुम लोगों को जलन हो रही है जलन हां हां क्यूंकि दवा खाकर अब हम भी बहुत थोश्यार बनने वाले हैं इसलिए पागल खाने में डाल दो देखना पड़ेगा आकर यह सब हो क्या क्यारा है बहुत खुब बच्चों बहुत खुब बच्चों बहुत खुब एक पैसा दे दे रे बाबा कुछ खाने को दे दे रे बाबा यह लोग यह क्या अब बच्चोंट लिकाऊ ना कि और तो यहां होता क दो पुर का सारा सोना हर लोह ऐसे बरी चीज को कावो कर सकता है मेरा यह यंत्र तुम्हारे यह तीर मेरा कुछ नहीं बिगाड़ सकते हा आज रात होने से पहले मैं दुलिया का सबसे अमीर चोर बन जाओंगा सपने देखते रहो चुमपा चोर अभी बताता हूँ क्यों कैसा लगा मैं अभी उसे नीचे उताता हूँ अब तुम्हारी फेर नहीं चुमपा शाबाश भीम हमें तुम पर नाज है चाहे कितना भी बड़ा चोर क्यों ना हो तुम्हारे आगे सब चोर छोटे पड़ जाते हैं जबू बहुत दिन हो गए हम कहीं खुमने नहीं गए वा राजे लगिन जाए पीकर जाए का जबू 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 मेरी नाग के ओपर से मच्छर उड़ा दो आपका मच्छर आप उड़ा उस्ताद हम लोग अभी पीज़ी नहीं मुझे इंकार मच्छर उड़ गया उस्ताद मुझे वूख लग रही है और मैं आप खाना खाने जा रहा हूँ क्छे कहते हैं आहार गया काल BBहारता है क्या दोलो बोलो मुझे जिताने के लिए जूट नहीं बोल सकते थैं हम तो खुद को जीताने के लिए खेर रहे थे ऑस्ताद हम अब को थोड़ी क्या ॥म दोनों ने तो वम मुझसे जीतों गया बढ़़ा गलत सभी क्रहाई कि आप हार कर भी जीते हैं हार के जीतने वाले को ये ककाल या कहते हैं तुर्के बंदरगा पे एक काला और खुफिया जहां जाया है ना उसमें कोई इंसान है और ना ही कोई सामान महाराज काफी परेशान है उस्तार अगर आप भीम से पहले इस खुफिया जहाज की पहली सुझा दे तो आप महाराज की आखों में भीम से उपर हो जाएंगे दोलू बोलू लगता है पहली बार तुम ने अकल की बार की है अब उस जहाज का रास मैं ही पता करूंगा हो गया हो गया हो गया हो गया अरे ऐसा क्या हो गया प्रोफेसर जो आप इतना खुश हो रहे हैं अंदर आओ तुम सब भी खुशी से उचल पड़ोगे अरे प्रोफेसर यह कैसी मशीन है यही तो है मेरा नया आविशकार आओ अब देखो इसका कमाल अरे वार लड्डू अरे वार यह तो बहुत द्वादिष्ट है यह तो कुछ भी नहीं अगर तुम्टुम्टुमाशी का हुनर इस मशीन के साथ मिल जाए तो हम सब को रोज द्वादिष्ट लड्डू खाने के लिए मिलेंगे मा तो इस मशीन को देख कर बहुत खुश हो जाएंगी वो सब बात में पहले क्या हम इस बटन को एक और बार दबाएं कोई फायदा नहीं है राजू मशीन में और कोईला नहीं है हमें इसे फिर से चलाने के लिए और कोईले की ज़रूत पड़ेगी तो फिर चलो कोईले की खान से और कोईला ले आते हैं और फिर धेर सारे लड्डू खाएंगे कर दो से बड़ी जोर से भूख लगी है और घर में कुछ भी खाने को नहीं है ये ढूलू-बोलू भी नजर नहीं आ रहे है ज़रूर बाहर खेल रहे होंगे अरे ढूलू-बोलू कहा गाय थे तुम दोनों अरे चल्दी आओ जी जी उस्ताद कहां थे सुबह से रोफेसर धूम के तुने एक इधर से उधर यंत्रा बनाया है इससे तो मैं सारे लड़ू चुरा सकता हूं ये यंत्रा मुझे सबसे अमीर आदमी बना देगा ये ढूलू-बोलू को वो क्या गया है किसी बाट पर जगड़ा हो गया होगा थोड़ी दिर में अपने आप सब ठीक हो जाएगा वैसे भी वो दोनों एक दूसरे के बिना नहीं रह सकते ये क्या सारी दुकाने खाली क्यों है भाईया तभी दुकानों से चीज़े कहा गई पता नहीं हमारी आखों के सामने से गायब हो गई चूब मंतर गायब कहीं किसी ने प्रोफेसर धूमकेतु का इधर से उधर यंत्र चुरा तो नहीं लिया हां राजू हमें अभी जाकर प्रफेसर धूमकेतु को ये बात बता प्रोफेसर धूमकेतु कहीं आपका इधर से उधर यंत्र चोरी तो नहीं हो गया ना नहीं वो तो यहीं अरे ये क्या लगता है वो चोरी हो गया अब इस यंत्र की मदद से हम अपनी सेना डोलकपुर के महल के अंदर भेज देंगे महराज प्रोफेसर धूमकेतु का इधर से उधर यंत्र किसी ने चुरा लिया है हमें ये डर है कि कहीं वो गलत हाथों में ना चला जाए तुम ठीक कहते हो भी अगर वो गलत हाथों में पड़ गया तो बहुत बड़ा संकटा सकता है शाबाश भीम तुमने एकदम ठीक किया अब मैं इस एंटी यंत्र से इन सब को एक साथ इनके देश वापस भेज दूँगा शुक्रिया बच्चों शुक्रिया लेकिन ये यंत्र गलत हाथों में पड़ा कैसे लेकिन सैमी को को बेजा कहाँ बच्चों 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 अगर गाना हो गया है तो चले इस बार तो राजा मैं ही बनूँगा मैं फिर से राजा बन गया इस बार मेरा वजीर कौन है तो फिर बताओ कौन कौन चोर है और कौन कौन सिपाही मुझे सोच ले दो जब मैं नहीं बता सका था तब तो बड़ा चिड़ा रहते मुझे अब देटी तो कितने होशी आ रहा हूं कालिया बताओ बताओ तुम सबको अभी पता चल जाएगा कि मैं कितना बड़ा जासूस हूं हर पाहिल को चिड़कियों में सुलजा लेता हूं फीक है फीक है अब बताओगे भी राजो और जगो चोर है और चिड़की और भोलू भोलू सिपाही सब अपने अपने परचे मुझे दिखाओ हाँ चोर है मैं सिपाही मैं भी सिपाही मैं भी सिपाही कालिया, तुखारे चार गलत और सिर्फ एक ही सही जवाब है पर उस ट्रंक में ऐसा क्या है? मैंने एक दिन देखा था, एक पुरानी दूर्बीन है पर वो दूर्बीन हमेशा उस ट्रंक के अंदर ही रहती है और ट्रंक पर हमेशा ताला रहता है दादा जी किसी को भी ट्रंक को हाथ तक नहीं लगाने देते बड़ी भूख लग रही है पचली जोरी में भी हमारे हाथ कुछ नहीं लगा बस मैं और नहीं से सकता द्यान रखना कि अगर भीम और उसके दोस दिखे तो उनसे दूर चले जाना हाँ हमें उन बच्चे से दूरी रहना चाहिए यह भीम हमेशा हमें पकलवा देता है है यह सब यहाँ भी यह भीम तो यहाँ भी पहुच गया चलो यहाँ से हमहार नहीं मानेंगे कुछ और चुराते हैं देखो केले कितने किलो केले चाहिए अरे कितने कच्छे केले है जरा इस वाले को तो देखो किस वाले को इस वाले को रुको तुम लोग केले क्यों चुरा रहे हो हैं क्या यह बच्चे सही कह रहे हैं तुम लोगोंने मेरे केले चुराए यह तो बच्चे हैं इनकी बातों में क्या आना हम क्यों केले चुराने लगे अच्छा, तो तुम लोगों ने अपने पीछे क्या चुपा रखा है? देखो, हाथ हमारे खाली है अच्छा, तो फिर ये छिलके तुम्हारे पीछे क्यों पड़े हैं? और उसने अपने दोनों हाथ क्यों नहीं दिखाए? अरे, तुम दोनों अभी भी यही खड़े हो चलो, चलो, भागो यहां से हमें एक बग्गी चाहिए होगी इस अलमारी को उस कारिगर के पास ले जाने के लिए रुको, रुक जाओ हम तिनों काफी देव से भाग रहे हैं काव वालों ने अब तो पीछा करना छोड़ जिया होगा लगता तो ऐसे ही है अरे, पर हम यह कहां आ गए? ऐसा लगता है कि हम भागते भागते गलत जगे आ गए हैं मुझे नहीं पता था कि यह बूरा कारीगर जंगल के उस तरफ रहता है मैं तो ठक गया हम काफी देर से इसे ठक्का लगा रहे हैं क्यों ना थोड़ी देर के लिए आराम कर ले? हैं? तुम सबको तो सच में आराम की ज़रुरत है ये भी मियाँ पर क्या कर रहा है? आराम कर रहा है मुझे भी दिख रहा है बेवकुफ मैं पूछ रहा हूँ कि ये अलमारी किसकी है? हमें भी नहीं पता कि इस पुरानी अलमारी में दादी ने क्या रखा है हम इसे कारीगर के पास ले जा रहे हैं अच्छा तो ये बात है चलो चलो उठो तुम सब इस बग्गी को धक्का दो अब इस अलमारी में जो भी होगा वो हमारा होगा चलो धक्का दो इसे ये तो एसी खुल गई क्या है इसमें मुझे देखना है ये क्या मजाक है इसमें तो अचार बरे हुए है तुम्हें अब पता चलेगा कि हम कितने खतरनाक है ये क्या है बीम की शक्ती धूम मचाए सामने कोई टिक ना पाए चोटा बीम, चोटा बीम, चोटा बीम, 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 चोटा बीम, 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 चोटा बीम, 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 चोटा बीम, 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 ब चोटा भीम, चोटा भीम, चोटा भीम, दुश्मन बचके रजाए, भीम, शक्ती ऐजी दिखाए भीम की शक्ती धूम मचाए, सामने कोई टिख ना पाए चोटा भीम, चोटा भीम, चोटा भीम, चोटा भीम, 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 चोटा भीम, चोटा भीम झाल झाल